हेलो गाइस, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel The Index Trader। दोस्तों, secret of trading the first pullback, इस बुक को हम समराइज करेंगे हिंदी में, और ये एक प्राइस एक्शन और पुल बैक पे one of the best book है। तो दोस्तों, मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि कोई अपनी डायरी निकाल लीजिए जिसमें आपको नोट्स बनाने हो, क्योंकि इस बुक को आप पाँच सेकंड के लिए भी स्किप नहीं कर सकते। और मैं यहाँ पे दावे के साथ कह सकता हूँ, इस बुक को ख़त्म होते ही आपका जो ट्रेडिंग एक्सपीरियंस है वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा। दोस्तों, market को देखने का नज़रिया बिल्कुल आपका बदल जाएगा, क्योंकि जो हम कॉन्सेप्ट इसमें हम लेके आए हैं, आपने देखा होगा market 90 डिग्री में मूव नहीं करता, वो ऊपर जाएगा फिर पुल बैक देगा। तो यह थ्योरी ऑफ पुल बैक, किस वे में वो पुल बैक देता है, हमको कैसे ट्रेड करना चाहिए, ये सब हम इस बुक में समझने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते और स्टार्ट करते हैं हम इस बुक को। दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले ग्लॉसरी दी हुई है जिसमें आ, कुछ बेसिक टर्म्स दी गई हैं, उनका यहाँ पर डेफिनेशन दिया गया है। तो मैं आपको यहाँ पर ज़्यादा एलोबरेट नहीं कर रहा, क्योंकि जितनी भी टर्म्स हैं मैं आगे आपको एलोबरेट कर दूंगा, तो इसमें टाइम वेस्ट ही होगा। ठीक है, तो जो भी है मैं आगे इन चीज़ों को एलोबरेट कर दूंगा, तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। चलो, तो how the market work, सबसे पहला यहाँ पे जो टॉपिक आता है कि भाई market कैसे काम करता है। दोस्तों, आपको भी पता है, इन्वेस्टर होते हैं, बायर होते हैं, सेलर होते हैं। बायर चाहेगा कि market को यहाँ पर हम सस्ते दामों पे खरीदें, मतलब निचले दामों पे, और सेलर चाहेगा कि मैं हमेशा किसी भी चीज़ को सेल करूँ हायर प्राइस पे। मतलब मोटो यही है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का। तो इन्वेस्टर, बायर्स और सेलर्स का यही यहाँ पर गेम होता है। ठीक है, तो हम इसको ज़्यादा एलोबरेट नहीं कर रहे। दोस्तों, दूसरा जो मेन इंपॉर्टेंट जो फैक्टर आता है, market drivers. दोस्तों, market ड्राइव कौन करता है, ये हमको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना कि भाई के market को चला कौन रहा है, किस किस टाइप के लोग हैं। आप रोज देखते होगे भाई पी आर सुंदर साहब बोले एफ आई ने इतना बाई कर लिया, इतना सेल कर लिया। ठीक है, तो आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि भाई market drivers कौन है, आखिर में आ, कौन लोग चला रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको यकीन मानिए, मैं आपको बहुत इतने अच्छे तरीके से समझाऊंगा कि कौन लोग आप यहाँ पे market को चला रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले वो लोग हैं जो गट फीलिंग पे ट्रेड करते हैं। ठीक है, मैं आपको हर एक एग्जांपल देके समझाऊंगा। ठीक है, चार टाइप के लोग होते हैं जो market को चलाते हैं। पहले लोग हैं जो गट फीलिंग पे ट्रेड करते हैं या इन्वेस्टिंग या ट्रेडिंग करते हैं। दोस्तों, आ, इसको मैं एक एग्जांपल से आपको समझाना चाहूँगा। जॉन एक यहाँ पर ऑयल ट्रेडर हैं जो क्रूड ऑयल वगैरह में ट्रेड करते हैं और गोल्डमैन सैक्स में यहाँ पे काम करते हैं। ठीक है, उन्होंने यहाँ पे एक पोजीशन बनाई हुई है, ठीक ठाक पोजीशन बनाई हुई है क्रूड ऑयल में। आप समझना, इन्होंने सेल की पोजीशन यहाँ पे बनाई है। ये अपने ऑफिस जाते हैं सुबह छः बजे, इनको एक ईमेल आता है, जैसे कि आपने देखा होगा Angel Broking वगैरह में आपको यहाँ पर मार्केट रिपोर्ट आती है कि भाई आज क्या होने वाला। तो इनके पास एक रिपोर्ट आती है और इनकी गट फीलिंग दोस्तों ये है कि भाई मार्केट यहाँ पे नीचे जाएगा, इसलिए इन्होंने बेरिश पोजीशन यहाँ पे ली हुई थी। और यहाँ पे जैसे ही उस रिपोर्ट को ये पढ़ते हैं तो यहाँ पे उनको उस रिपोर्ट में लिखा होता है कि जो हमारा ऑयल है वो ऊपर जाने वाला है, मतलब जो ऑयल प्राइस है वो ऊपर जाने वाला है, कि उन्होंने यहाँ पर बुलिश आउटलुक दिया यहाँ पर ऑयल प्राइस को। तो दोस्तों इनका तो माथा ठनक गया कि भाई इन्होंने तो ले रखी है सेल की पोजीशन, तो इनका दिमाग खराब हो गया। तो ये थोड़े बहुत प्रॉफिट में है और इन्होंने आ, उसी गट फीलिंग के चलते मार्केट में जितना भी उनका प्रॉफिट था वो उससे एग्जिट हो जाते हैं, ठीक है ना। तो ये एक ऐसे ट्रेडर होते हैं जो गट फीलिंग पे ट्रेड करते हैं, ठीक है। अब उनका कोई यहाँ पर एनालिसिस वगैरह नहीं होता और शाम को ही एक खबर आती है जिसमें यहाँ पे आ, कुछ वॉयलेंस होता है इराक में और उससे यूएस कुछ पुल आउट कर लेता है, इससे हमारा ऑयल का जो प्राइस है वो एक साथ बढ़ जाता है, ठीक है। तो जहां इन्होंने बेरिश की पोजीशन ले रखी थी और जो यहाँ पर बुलिश आउटलुक का इनके पास रिपोर्ट आई थी वो एकदम सही बैठी, तो ये मंद मंद मुस्कुराते हैं। तो पहला एग्जाम्पल क्या है, पहला आदमी कौन है जो मार्केट ड्राइव कर रहा है, दो दोस्तों गट फीलिंग पे यहाँ पर ट्रेड लेते हैं, मतलब उनका कोई एनालिसिस वगैरह नहीं होता। जैसे थोड़ा बहुत एनालिसिस कर लिया और जैसे अगर zee bussiness में कुछ बता दिया तो उसको टर्न डाउन करके अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर लिया या उसको क्लोज करके नई पोजीशन ले लिया, मतलब गट फीलिंग वाले लोग भी मार्केट को ड्राइव करते हैं। उसके बाद दूसरी कैटेगरी होती है दोस्तों इमोशंस की। दो दो इमोशन पे यहाँ पर बेस पे, इमोशन बेस पे ट्रेडिंग करते हैं। तो दोस्तों इसका भी एक एग्जाम्पल दिया, एक केविन नाम का यहाँ पर यहाँ पर एक ट्रेडर होता है जो कि यहाँ पर बहुत अपनी हार्ड अर्न मनी बहुत ज़्यादा अमाउंट में आ, एक पोर्टफोलियो बनाता है और इवन किसी आ, किसी सेगमेंट में बहुत अच्छी खासी पोजीशन बनाता है। और इवन जैसे जब वो पोजीशन बनाता है तो डे वन पे, डे जैसे ही पहला दिन होता है उसका आ, मतलब 0.01 के मूव पे या अप या डाउन में वो गेन करता है 27 के डॉलर, ठीक है। अब ये समझ लीजिए अब क्या होता है, एक साथ दूसरे दिन डे टू पे क्या होता है, इंग्लिश ईसीबी प्रेसिडेंट यहाँ पर एक यहाँ पर पोटेंशियल इंटरेस्ट रेट राइज करते हैं जो कि मार्केट के लिए अच्छी नहीं होती, मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ जाती है और दो, दो घंटे में ही उनको लॉस होने लग जाता है 500 के डॉलर का, ठीक है। तो दो घंटे में वो बिल्कुल तहस नहस यहाँ पर हो जाते हैं और वो अपना लॉस यहाँ पर बुक कर लेते हैं ड्यू टू इमोशन, ठीक है। तो ये हो गए इमोशनल वाले ट्रेडर। और वहीं जैसे ही पांचवा दिन आता है प्राइस अपने नॉर्मल जो उनकी बाइंग पोजीशन थी उस तक पहुंच जाता है। तो दोस्तों दूसरे टाइप के ट्रेडर वो होते हैं जो कि इमोशनली बेस्ड यहाँ पर ट्रेड करते हैं, जो कि जो कि market driver नंबर टू हो गया। अब दोस्तों जो market ड्राइव करते हैं लोग, तीसरे कौन होते हैं जो कि टेक्निकल बेस पे ट्रेड करते हैं। यहाँ पर भी एक एग्जांपल दिया है, यहाँ पर पॉल एक यहाँ पर हेज फंड के लिए ट्रेड करता है, मतलब वो खुद से ट्रेड नहीं डालता, वो केवल वहाँ जॉब करता है, चार्ट्स को एनालिसिस करता है। वो तभी ट्रेड डालता है जब उसका फंड मैनेजर आके उसको बोलता है कि भाई आप यहाँ पर इस चार्ट को एनालिसिस करो और हम इसमें पोजीशन बनाएंगे, वरना वो तब तक केवल एनालिसिस ही करता रहता है। तो उसका फंड मैनेजर आके बोलता है भाई देखो जरा गूगल का चार्ट थोड़ा एनालिसिस करो और यहाँ पे हमको बताओ। तो ठीक है, तो डे वन से वो चार्ट को एनालिसिस करना स्टार्ट करता है और एटलीस्ट डे फोर पे उसको एक पोजीशन, एक यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिलती है, जो कि कुछ भी हो, M S A D crossover, जो भी उसका एनालिसिस रहा हो, और वो तब वो यहाँ पर क्या रहता है, पोजीशन लेता है। मतलब चार दिन वेट करने के बाद उसको पांचवें दिन पोजीशन मिल जाती है। तो ये हो जाते हैं टेक्निकल market drivers. एक होता है फंडामेंटली, तो फंडामेंटल्स वालों को यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। जब market बिल्कुल तबाह हो जाता है, market सस्ते दामों में मिलता है, तब यहाँ पर फंडामेंटल देख के लोग यहाँ पर इन्वेस्टिंग करते हैं। तो ये चार तरीके के लोग ऐसे हैं market में दोस्तों जो कि market को ईजीली यहाँ पे ड्राइव करते हैं, ठीक है। यही चार तरीके के लोग हैं, पहले ये समझ लिए। अब यहाँ पर इन्होंने एक और यहाँ पर कंडीशन रखी है, price never move in straight line. दोस्तों ये मैं कह कह के थक गया हूँ कि प्राइस कभी भी ऐसे नहीं जा सकता। अगर उसको अपना market ट्रेंड फॉलो भी करना पड़ेगा, ऊपर भी जाना है तो वो ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, ये पाथ हमेशा फॉलो करता है। लोग पता नहीं इसको क्यों नहीं समझ पाते, लोगों को सीधा ये वाला मूव चाहिए, ठीक है। तो भाई टेस्ला में चले जाओ, ठीक है ना, और एलन एलन मस्क आपको भेज देगा ऊपर, ठीक है ना। अगर आपको ऐसे ही जाना तो market ऐसे नहीं जाएगा, market ऐसे ही ऊपर जाएगा। market ऊपर जाएगा, कुछ पॉइंट पे सेलर्स थोड़े हावी होंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे और फिर बायर्स एग्रेसिवली उसको बाई करके ऊपर ले जाएंगे। तो अगर अप ट्रेंड में होगा तो market ऐसे ही ऊपर जाएगा और डाउन ट्रेंड में है तो वो भी उसको ऐसे ही नीचे जाएगा। तो दोस्तों हमको यहाँ पर प्राइस साइकिल इसको बोला जाता है, ठीक है ना। इसको यहाँ पे ऐसा नहीं है, अगर market ऊपर गया, ठीक है, हंड्रेड पॉइंट्स तो फोर्टी पॉइंट्स का यहाँ पर करेक्शन देगा, रिट्रेसमेंट देगा या फिर ऊपर जाएगा। तो ये जो पूरा सिनारियो है ऊपर और नीचे जाने का, इसको हम प्राइस साइकिल यहाँ पर बोला जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ट्रेंडिंग market भी अगर आप देखोगे, जैसे कि ये ट्रेंडिंग market आपको दिख रहा है, ये डाउन ट्रेंड का market है, ठीक है। अगर यहाँ पर आप छोटी सी चीज भी देखो तो सिंपल सा एक फंडा ये है कि market, आप पहले अगर ट्रेड भी कर रहे हो तो आप ट्रेंडिंग market को देख के ही करोगे। अप ट्रेंड में आप अप की पोजीशन लोगे, डाउन में आप सेल की पोजीशन लोगे। तो अगर आप देखो market देखो यहाँ से यहाँ पे फॉल हुआ, ठीक है, यहाँ तक सेलर्स डोमिनेंट रहे, बायर्स ने कोशिश की थोड़ा सा ऊपर जाने की, फिर सेलर डोमिनेंट हो गए, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर की, फिर सेलर्स डोमिनेंट हो गए। तो ये एक यहाँ पर ट्रेंडिंग market की निशानी है, चाहे वो अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड में हो, ठीक है। ये आपको समझना चाहिए कि market किस टाइप का होता है। देखो ट्रेड करने से पहले या एनालिसिस करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि market की ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पर क्या है। दोस्तों बैंक निफ्टी में लोग ट्रेड करते हैं, निफ्टी में ट्रेड करते हैं, भाई ढक से कुल कॉल पुट यहाँ पर बाई करते हैं, बट सिनारियो पता नहीं है उनको कोई market चल क्या रहा है, भाई market की कंडीशन क्या है, अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में, साइडवेज में market चल रहा है, कुछ नहीं पता, बस उनको ट्रेड लेने से मतलब है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं होता, market हमेशा जिगजैग पाथ फॉलो करता है। एक market अप ट्रेंड हो जाता है, एक टाइप आता है market का जिसमें market जिसको हम रिवर्सिंग market बोलते हैं, मतलब market को बायर्स बहुत अच्छी पोजीशन तक ऊपर लेके जाएंगे और यहाँ पे आ, एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ पे जो बायर्स डोमिनेंट थे वो यहाँ पर हार जाएंगे और सेलर्स को अपॉर्चुनिटी मिलेगी market को नीचे ले जाने की, मतलब प्रॉफिट बुकिंग करने की। तो इसको हम रिवर्सिंग market भी बोल सकते हैं। तो ये कोई इतनी बड़ी बात यहाँ पर आ, इतना बड़ा कोई चीज़ नहीं है, ये आपको सबको पता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक आता है कंसोलिडेटिंग और रेंज market. दोस्तों यह सबको पता है, जब market एक रेंज में फंस जाता है तो इसको हम जहाँ पे बायर्स और सेलर्स नहीं बता सकते कि market ऊपर जाएगा नीचे, मतलब दोनों कंफ्यूज्ड हैं, तो market रेंज में फंस जाता है, तो उसको कंसोलिडेट market यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। एक होता है दोस्तों मिक्स्ड market, मतलब एक ही स्टॉक में आपको अप ट्रेंड भी मिल जाएगा, ठीक है, साला कंसोलिडेशन भी मिल जाएगा और यहाँ पे डाउन ट्रेंड भी मिल जाएगा, ठीक है। कोई चार्ट ऐसे होते, देखो पहले आपको यही तो समझना है, कोई चार्ट तो वन वे ऊपर जाता, कोई चार्ट कोई चार्ट वन वे नीचे आता, कोई चार्ट साइडवेज होता, और कोई चार्ट ऐसा होगा कि अप ट्रेंड में भी रहेगा, फिर साइडवेज चला जाएगा, फिर रिवर्स हो जाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा। तो कुछ टाइप के इस टाइप इस टाइप के चार्ट्स भी होते हैं, जैसे कि आप इसी चार्ट को देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंसोलिडेट हुआ, फिर डाउन ट्रेंड आया, फिर ऊपर गया, फिर कंसोलिडेट हुआ, फिर ऊपर आया, फिर नीचे आया, फिर कंसोलिडेट हुआ, फिर ऊपर आया, फिर कंसोलिडेट हुआ। तो ये चलता रहता। ये चीजें मैं आपको सब समझा दूंगा, टेंशन मत लो, ये सब हमारा यहाँ पे आपको समझाने वाली बातें हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आता है टाइम फ्रेम एंड लिक्विडिटी, ठीक है। ये अभी देखो इस चैप्टर का, इस बुक का बेसिक ही चल रहा, बहुत अच्छी बुक है दोस्तों ये टाइम फ्रेम और लिक्विडिटी। दोस्तों सीधी बात है, जब भी कोई भी ट्रेड लो तो टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट है और लिक्विडिटी, ऐसा स्टॉक चुनो कम से कम जो आपकी पोजीशन यहाँ पर कभी भी स्क्वायर ऑफ हो जाए, पता लगा बायर ही नहीं मिल रहा, सेलर ही नहीं मिल रहा, वो अलग चीज़ है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे सारे एनालिसिस बताएंगे आपको, four hourly, sixty minute, fifteen minute, ये कुछ हमारे टाइम फ्रेम होते हैं, ठीक है। जैसा आपका ट्रेड का नजरिया है यहाँ पे। अब दोस्तों रिवर्जन टू मीन, मैं आपको एक बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताऊंगा, लोग मोस्ट ऑफ इसको मिस कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। मीन रिवर्सल का मतलब ये होता है कि स्टॉक कितना भी ऊपर चला जाए या कितना भी नीचे चला जाए, एक टाइम कभी ना कभी अपने मीन रिवर्सन पे आएगा, मतलब जो उसका एवरेज प्राइस होगा उसके पास आएगा ही आएगा, समझ रहे हो ना दोस्तों। ये जैसे आपने अभी कभी पेंडुलम को देखा है, पेंडुलम कैसे करती है, ठीक है। पेंडुलम आ, आ, उसका मीन रिवर्सन ये है, ठीक है, कभी वो इधर जाएगी, ठीक है, और फिर कभी वो इधर जाएगी, इधर जाएगी तो फिर वो वापस इधर आएगी, और इधर जाएगी तो फिर वो वापस इधर आएगी, मतलब जो उसका मीन पॉइंट है वो वहां पे आके ही रहेगी। तो यही कहानी दोस्तों यहाँ पर हमारी आ, किसी हर एक स्टॉक्स में भी होती है जो कि वो मीन रिवर्सन को फॉलो करता है, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको बहुत अच्छे समझाऊंगा। जैसे मान लो ये ग्राफ टाइप है, ठीक है, ये आपको ग्राफ यहाँ पे दिख रहा होगा जिसमें यहाँ पे ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये हमारा टी है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मार्केट हमारा ऊपर गया, फिर अपने मीन रिवर्जन पे आया, फिर नीचे गया, नीचे से फिर अपने मीन रिवर्जन पे आया, फिर ऊपर गया। तो मतलब ये इस टाइप का पाथ हमेशा फॉलो करता है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपको समझना, ये कैसे हमको पता लगेगा, ये तो हम ग्राफ समझा रहे हैं दोस्तों, ये आपको पता लगेगा इस टाइप से, चाहे किसी भी स्टॉक की ट्रेंड लाइन हो या कोई भी जैसे मूविंग एवरेज, जैसे इस स्टॉक में आपको ये दिख रहा है 200 डे का मूविंग एवरेज, ठीक है। जब मार्केट में अप ट्रेंड ये मार्केट आया था तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टॉक ने बार-बार अपने मीन रिवर्सन को यहाँ पर टच किया है, ठीक है। तो दोस्तों जो एक इन यहाँ पर जो एक इन, आ, जो स्मार्ट इन्वेस्टर या ट्रेडर होगा उसने हमेशा इस पॉइंट पे पोजीशन ली होगी। तो ये क्योंकि उसको पता है कि मार्केट अपने मीन रिवर्जन पे आएगा ही आएगा। जैसे कि अभी अदानी विलमार और अदानी पावर भागे जा रहे हैं, एक तरफा भाग रहे हैं, उनमें अच्छे से अपर सर्किट पे सर्किट लगा जा रहा है और लोग बाइंग कर रहे हैं, ठीक है, उनको लग रहा है कि ट्रेन छूट जाएगी, बट मीन रिवर्सन का वेट कीजिए, चाहे कोई वो ट्रेंड लाइन हो, चाहे वो उसका कुछ भी 200 दिन का मूविंग एवरेज हो, वहां तक वो कभी ना कभी आएगा। तो बेटर टू वेट, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। गाइज अगर आप इस गूगल के चार्ट को देखेंगे तो जैसे हमने मीन रिवर्सन की यहाँ पर बात की, तो दोस्तों आप यहाँ पर देखिए, जब मार्केट ट्रेंड हुआ, ट्रेंडिंग हुआ, तो यहाँ पे कभी ना कभी अपने मीन रिवर्सन को टच किया, और इवन जब मार्केट रेंज में भी था तब भी इस मीन रिवर्सन के पास आ ही रहा था, चाहे वो नीचे से ऊपर आए या ऊपर से नीचे आए, ठीक है। तो जैसे कि हमने, अगर आप इस, आ, इस रेंजिंग मार्केट को, ठीक है, आप इसे अभी गौर से देख लीजिए, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, इसको आप गौर से देखिए, देख लिया। अब यहाँ पे अगर आप इसको कंपेयर करें किससे, इस टाइप से, ये, ये वाला जो हिस्टोग्राम है और वो चार्ट क्या सेम नहीं लग रहा है आपको? तो दोस्तों ऐसा ही होता। तो ये एक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब दोस्तों कुछ की पॉइंट्स है वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे कि मार्केट को हमको पता होना चाहिए कि मार्केट को कौन ड्राइव कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों जो मार्केट को ड्राइव करते हैं, ठीक है ना, वो देखो आ, हमने बताया ह्यूमन इमोशन भी कर सकते हैं, फंडामेंटल कोई न्यूज़ आ गई, टेक्निकल एनालिस्ट भी यहाँ पे बहुत सारे बैठे हैं, ठीक है, और बहुत सारे एनी अदर रीजन भी हैं जो कि मार्केट को ड्राइव कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है, तो ये इसको यहाँ पर आ, आपको ज़्यादा ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है नहीं क्या वैसे, ठीक है। बस एक बात ध्यान रखिए, price never moves in straight line, constantly cycling up नहीं चल सकता, ठीक है, वो उसको अप डाउन करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे प्राइस साइकिल में आपको सब मिलेगा। आप जब प्राइस साइकिल में कंटिन्यू अप ट्रेंड भी मिलेगा, पुल बैक्स भी मिलेंगे, इवन रिवर्सल भी आपको होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो ये जो market है ना हमारा एक, जो हमारा मीन रिवर्जन, ये मैग्नेट फील्ड की तरह होता है जो कि चुंबक की तरह प्राइस को अपने पास खींच ही लेगा दोस्तों, ठीक है। एंड अब नाउ हम पढ़ेंगे पुल बैक्स के बारे में। What is pull back?